यूपी बार एसोसिएशन ने प्रदेशव्यापी हड़ताल का ऐलान किया है। प्रदेश भर के वकील आज कचहरियों में कामकाज नहीं करने का फैसला किया है। वकील दिवंगत वकीलों के परिजनों को आर्थिक सहायता की मांग कर रहे हैं और युवा अधिवक्ताओं के स्टाइपेंड न मिलने का विरोध कर रहे हैं। वकील लंबे समय से Advocate protection act लागू करने की मांग भी कर रहे हैं। साथ ही एक के बाद एक करके कई वकीलों की हत्या और वकीलों पर जो हमले हुए हैं, उसमें जो पुलिस की कार्रवाई हुई है, उसको लेकर वकील लगातार नाराजगी जताते रहे हैं, सवाल भी खड़े हुए हैं और इन्हीं तमाम भी खड़े हुए हैं और इन्हीं तमाम तमाम मांगों को लेकर वकील हड़ताल कर रहे हैं। प्रदेश भर के अधिवक्ता आज न्यायिक कार्य नहीं करेंगे। जरा समझ लीजिए पूरी खबर। वकीलों ने आज प्रदेशव्यापी हड़ताल किया है। सोमवार का दिन है, अभी तो शुरुआत है। मार्च के महीने में पाँच बार हर सोमवार वकील हड़ताल करेंगे और 15 अप्रैल को विधानसभा कूच करने का ऐलान भी कर चुके हैं और आज कामकाज नहीं होगा। आज के विरोध की हम बात करें, हड़ताल की बात करें तो साफ तौर से इसका जो असर है वो भी देखने को मिल रहा है। प्रदेश में Advocate protection act लागू करने की मांग कर रहे हैं और भी कई मांगे हैं जिसको लेकर हड़ताल पर जाने का ऐलान किया गया। यूपी बार काउंसिल ने हड़ताल पर जाने का ऐलान किया है। दिवंगत वकीलों के परिजनों को आर्थिक सहायता की बात हो, प्रदेश में Advocate protection act लागू करने की मांग हो, इन मांगों को लेकर अधिवक्ता हड़ताल कर रहे हैं। गौर करने वाली बात यह है कि मार्च के महीने में एक बार नहीं बल्कि पाँच बार हड़ताल करेंगे हर सोमवार को। आज सोमवार है और आज मार्च महीने की यह पहली हड़ताल है। अभी चार बार और हड़ताल करेंगे, उसके बाद पंद्रह अप्रैल को विधानसभा का कूच भी करेंगे। तो साफ तौर से अपनी मांगों को लेकर इस बार वकील पूरी तरह से एकजुट हो गए हैं और इसी के मद्देनजर हड़ताल पर जाने का ऐलान किया गया है। वकीलों ने प्रदेशव्यापी हड़ताल की है और इसका असर भी साफ तौर से देखने को मिल रहा है। इस वक्त की बड़ी खबर, वकीलों ने किया प्रदेशव्यापी हड़ताल। कई मांगे हैं जिनको लेकर वकील हड़ताल पर हैं। पिछले दिनों जिस तरह से वकीलों पर हमले हुए, उन हमलों को लेकर जो पुलिस ने कार्रवाई की उसको लेकर भी वकील सवाल खड़े कर चुके हैं और सुरक्षा की मांग को लेकर भी लगातार सवाल खड़े करते रहे हैं। प्रोटेक्शन एक्ट ये अपने आप में काफी अहम है। Advocate protection act जिसको लागू करने की वकील लगातार मांग करते आए हैं और एक बार फिर से इस मांग को जोर शोर से उठाने के तहत यह मुद्दा भी मांग के तहत इसमें शामिल किया गया है। विशाल रघुवंशी जुड़ गए हमारे साथ इस खबर पर और अधिक जानकारी के लिए। विशाल, मार्च के महीने में पांच बार हर सोमवार वकील हड़ताल करेंगे। आज मार्च के महीने में यह पहली हड़ताल है। किस तरह का असर देखने को मिल रहा है? जो मांगे हैं वो तो लगातार चर्चाओं में थी ही, किस तरह का माहौल आप देख रहे हैं इस वक्त वकीलों के बीच?
देखिए, इस वक्त मैं राजधानी लखनऊ के सिविल कोर्ट में खड़ा हूं और यहां पर कामकाज पूरी तरह से ठप है। बार काउंसिल ने जो आह्वान किया था उसके बाद तमाम जो बार काउंसिल के आह्वान के बाद जो वकील हैं उन्होंने कार्य बहिष्कार कर रखा है। सबसे पहले मैं आपको नज़ारा दिखा दूं कि चूंकि दस बजे का समय हो चुका है, अमूमन कोर्ट खुल जाते हैं, लेकिन कार्य बहिष्कार के चलते अभी तक फिलहाल कोई भी वकील यहाँ पर काम पर नहीं पहुंचा है। और तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि ये पूरा जो सिविल कोर्ट का जो चैम्बर्स हैं, यहाँ पर तमाम जो वकील हैं उन्होंने अपने अपने चैम्बर्स जो है वो लॉक कर रखे हैं और कोई भी वकील अभी तक यहाँ पर नहीं पहुंचा है। ऐसे में जो नोटरी है, चाहे वो जो न्यायिक कार्य हैं, उस सब के सब जो है वो आज पूरी तरह से बंद रहेंगे। कार्य बहिष्कार वकीलों ने कर रखा है और चूंकि इक्का दुक्का जो छोटे मोटे काम है वो भी पूरी तरह से बंद करने का आह्वान किया गया था बार काउंसिल की तरफ से और इसका असर पूरी तरह से दिखाई पड़ रहा है। और इस वक्त सिविल कोर्ट में पूरी तरह से सारी जो चैम्बर्स हैं बंद हैं। यहाँ तक कि जितने भी वकील हैं उन सब की ये मांगे हैं कि वो मार्च के महीने में सोमवार को जो है, पांच सोमवार को जो है प्रदर्शन करेंगे और कार्य बहिष्कार करेंगे। तो ये पूरा कार्य बहिष्कार फिलहाल राजधानी लखनऊ में दिखाई पड़ रहा है। हाईकोर्ट समेत तमाम जितने भी कोर्ट्स हैं उन सब में ये कार्य बहिष्कार रहेगा। बार काउंसिल के आह्वान के बाद ये पूरा बहिष्कार किया गया है और अभी से कुछ देर के बाद जो बार काउंसिल के जो मेंबर्स हैं, जो पदाधिकारी हैं, वो भी यहाँ पर पहुंचेंगे और वो यहाँ पर शाम तक जो है वो प्रदर्शन करते हुए दिखाई पड़ेंगे। फिलहाल कार्य बहिष्कार का ऐलान बार काउंसिल के आह्वान पर हुआ है और अवध बार एसोसिएशन इसमें शामिल है। इसके साथ साथ तमाम और भी जो बार एसोसिएशन हैं वो भी इसमें शामिल है और बंद पूरी तरह से दिखाई पड़ रहा है। कार्य बहिष्कार का जो ऐलान किया गया था वो पूरी तरह से अभी कोर्ट में दिखाई पड़ रहा है। जी
विशाल, वकीलों की जो सबसे प्रमुख मांग है वो है Advocate protection act लागू करने की मांग, जिसके तहत हमने ये भी देखा है कि पिछले दिनों वकीलों पर जिस तरह से हमले हुए, पुलिस की कार्यप्रणाली पर सवाल खड़े हुए और सबसे बड़ी वजह यही है जो वकील लगातार इस मांग को उठाते भी रहे हैं और अब हड़ताल पर जाने का ऐलान भी किया।
देखिए, बिल्कुल लगातार वकीलों के ऊपर जिस तरह से हमले हो रहे थे उसको लेकर वकील आए दिन अपनी सुरक्षा की मांग को लेकर सवाल खड़े करते रहे। यहाँ तक कि राज्य सरकार पर जो है ये कहते रहे कि जो वकील हैं कि हमको सुरक्षा जो है मुहैया कराई जाए। ऐसे में तमाम जो वकील हैं उन सब की ये मांग रही है कि सुरक्षा मुहैया कराई जाए, उनको तमाम जो मामले होते हैं उनमें वकीलों को जो है राज्य सरकार सुविधाएं दे। इन्हीं सब मांगों को लेकर आज जो वकील हैं वो कार्य बहिष्कार कर रहे हैं। कुछ वकील यहाँ पर पहुंचना शुरू भी हो चुके हैं, कुछ जो पदाधिकारी हैं वो भी यहाँ पर पहुंचना शुरू हो चुके हैं। कुछ वकील हैं, हम उनसे बात भी करते हैं, जानने की कोशिश भी करते हैं कि आखिरकार क्यों वो कार्य बहिष्कार कर रहे हैं। ये बताइए कि आज आप लोग कार्य बहिष्कार कर रहे हैं, क्या कारण है?
आज पहले तो कुछ सरकार से हमारी वकीलों को लेकर संबंध में उनके वेलफेयर को लेकर जो है मांग थी वो नहीं पूरी हुई है। प्लस आप इधर देख रहे हैं कि आए दिन कोर्ट के अंदर अपराधी कितने हौसले बढ़ गए हैं कि मजिस्ट्रेट की कोर्ट में जो है गोलाबारी कर रहे हैं। और अभी आपने पिछले हफ्ते देखा लखनऊ में जो है बम विस्फोट हुआ, तो इससे आम वकील जो हम लोग दूसरों की सुरक्षा देते हैं, हमारी ही जो है जीवन संकट में है। ऐसी स्थिति में सरकार उचित और उपयुक्त कदम उठाए, इस बाबत उनको वार्निंग देने के लिए हम लोग आज कार्य बहिष्कार कर रहे हैं।
ये कार्य जो बहिष्कार है ये कब तक रहेगा और ये किसके आह्वान पर हो रहा है पूरा?
यह उत्तर प्रदेश बार काउंसिल के आह्वान पर हो रहा है और आज कार्य बहिष्कार है। इसके बाद जो है तीन तारीख को फिर बा हमें पट्टी लाल पट्टी बांध के विरोध करेंगे। फिर सोलह तारीख को हम लोग जो है विथ यूनिफॉर्म जाके विधानसभा घेराव करेंगे, तब जब हमारी मांगे ये जो सांकेतिक हड़ताल है इसको पूरा नहीं होता तब।
तो फिलहाल कह सकते हैं कि आज सांकेतिक हड़ताल है और आज ये एक तरह से राज्य सरकार को जो है मैसेज देने के लिए हड़ताल की जा रही है और इनका कहना है कि अगर ऐसा नहीं होता है तो कल चूंकि तीन तारीख है तो कल ये लोग अपनी हाथों पे जो है विरोध का जो है पट्टी बांधेंगे। उसके बाद अगर उसके बाद भी इनकी बातें नहीं मानी जाती हैं तो ये विधानसभा का घेराव भी करेंगे।
जी जी ठीक है, ठीक है, हमारे साथ, ठीक है विशाल, आप बने रहे हमारे साथ।
तो इस तरह का ऐलान फिलहाल यूपी बार काउंसिल की तरफ से किया गया है और अभी
हमारे साथ वाराणसी से नवीन पांडे भी जुड़ गए हैं। नवीन, आपके साथ कुछ वकील खड़े नजर आ रहे हैं। अगर हम लखनऊ की बात करें तो यहां पर तो कोर्ट पूरी तरह सुनसान पड़ा हुआ है, कोई भी दिखाई नहीं दे रहा है। कार्य बहिष्कार का असर साफ तौर से देखने को मिल रहा है। वाराणसी में क्या सूरत हाल है?
जी, मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि यहाँ पर भी हड़ताल का असर देखने को मिल रहा है। अभी तक कचहरी पूरी तरह से भरी हो जाती थी, लेकिन अभी स्थिति 10 बजे के आगे हो गया है, लेकिन कचहरी पूरी तरह से सुनसान पड़ी हुई है। अधिवक्ताओं की एक दिवसीय हड़ताल मानी जा रही है कि उत्तर प्रदेश बार काउंसिल के द्वारा ये हड़ताल बताई गई है, जिसके बाद पूरी तरह से हड़ताल का असर वाराणसी में कचहरी में देखने को मिल रहा है। हमारे साथ कुछ वकील भी मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं कि, कि क्या आप लोग की मांगे हैं और क्यों हड़ताल की।
देखिए, जब से उत्तर प्रदेश की सरकार बनी है तब से ही बार काउंसिल उत्तर प्रदेश से अपने अधिवक्ता हित के लिए तमाम मुद्दों पर बात वार्ता करता रहा है, अपनी मांग को रखता रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं ये वार्ता फेल होती दिख रही है, जिसके लिए प्रदेशव्यापी हड़ताल बार काउंसिल के चेयरमैन और बार, बार काउंसिल उत्तर प्रदेश की कमेटी के द्वारा ये बुलाया गया है। इसमें लगातार अधिवक्ताओं की जो हत्या हो रही है, अधिवक्ता प्रोटेक्शन एक्ट है, वृद्ध जो अधिवक्ता हैं, जो बूढ़े हो गए अधिवक्ता अपने काम को करते करते उनके पेंशन की बात हो, न्यू अधिवक्ता जो हैं उनके स्टाइपेंड की बात हो, इस प्रकार के कई सारे ऐसे मुद्दे हैं जिनको लेकर के प्रदेश सरकार से कई बार लोगों ने प्रयास किया है कि हमारा बात हो जाए, समन्वय एक कम्युनिकेशन हो जाए, लेकिन प्रदेश सरकार भी मुझे लग रहा है कि इसमें इंटरेस्ट नहीं ले रही है, जिसके लिए आज उनको जगाने के लिए प्रदेशव्यापी हड़ताल पूरे उत्तर प्रदेश में बार काउंसिल के द्वारा आह्वान किया गया है।
नवीन, मुद्दे तो साफ हो चुके हैं, जरा उनसे पूछिए।
क्या मांगे जो है अगर नहीं मानी जाती?
लखनऊ से, लखनऊ में वकील बता रहे थे कि सांकेतिक हड़ताल है, आगे क्या रणनीति रहेगी वकीलों की, जरा समझने की कोशिश कीजिए जरा।
जी, आगे आगे की क्या रणनीति आप लोग की रहेगी?
जी, एडवोकेट विकास नारायण दुबे, वाराणसी। देखिए, सरकार की मंशा अधिवक्ताओं के हित के विपरीत है और यह मैं बता देना चाहता हूं सरकार के और सरकार के लोगों को, सारे लोगों के लिए इनके पास योजनाएं हैं, सारे लोगों के लिए इनके पास काम है, योजनाएं हैं, लेकिन उत्तर प्रदेश में हमारे सूबे में अधिवक्ता हित के लिए और अधिवक्ताओं के लिए इनकी कोई योजनाएं नहीं है। इसलिए मैं आपत्ति लगाता हूं और आज आंदोलन होगा और जोरदार आंदोलन किया जाएगा। नहीं तो जो हमारी मांगे हैं उसको मैं प्रदेश सरकार से निवेदन करता हूं कि हमारी मांगों को माने, और और नहीं मानते हैं तो हम जो यहाँ के हमारे पदाधिकारीगण हैं उनकी मीटिंग होगी, उसमें फिर हम लोग जो है नया आगे की रणनीति तय करेंगे और एक बार फिर आंदोलन के लिए हम लोग चट्टी चौराहे पर जिला मुख्यालयों पर आने का काम करेंगे।
अगर नहीं अगर नहीं मानती है मांगे तो, तो आगे क्या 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 वजह रहेगी हड़ताल होगी, क्यों ऐसा क्या है?
देखिए, स्टेट गवर्नमेंट की पॉलिसी जो है, जब तक अधिवक्ताओं को उसको लाभ नहीं मिलेगा तो फिर कोई मतलब नहीं रह जाता है। और सबसे बड़ी चीज़ यह है कि relation between solicitor and client, हम लोग एक जवाबदेही हम लोग की बनती है अधिवक्ता क्लाइंटों के प्रति। तो एक समाज का एक चौथा स्तंभ जो है अधिवक्ताओं को माना जाता है। जब हम खुद जो है अगर परेशानी और दिक्कत में रहेंगे तो हम लोगों तक लाभ कैसे पहुंचा सकेंगे। राज्य सरकार से यही मांग है कि अधिवक्ताओं की सारी मांगों को माना जाए जो जेन्युइन है, रिजनेबल है। इसमें कहीं से कोई ऐसी चीज नहीं मांगी जा रही है जो कि अपोजिट जाए।
किस तरह की मांगे हैं, मेन मांगे क्या हैं जो आप लोग की है, क्या मांगे?
देखिए, लगातार उत्तर प्रदेश की सरकार में बहुत सारे ऐसे विधायक हैं जो अधिवक्ता थे या अधिवक्ता समाज से बिलोंग करते थे, वो जाने के बाद सरकार में अधिवक्ता के हित को भूल चुके हैं, वो स्वहित में लग गए हैं। तो मेरा आप, आपके माध्यम से उनसे निवेदन है और पूरी बार काउंसिल ये मांग कर रही है कि जिस प्रकार से अधिवक्ताओं की हत्याएं हो रही हैं, अधिवक्ता प्रोटेक्शन एक्ट की मांग है, अधिवक्ताओं को स्टाइपेंड की मांग है, जो न्यू अधिवक्ता आ रहे हैं, जो अधिवक्ता ज्यादा टाइम तक अपना काम कर चुके हैं उनको पेंशन की बात है। तो ये जेन्युइन मुद्दे हैं जिनको सरकार को तत्काल प्रभाव से लागू करना चाहिए, वरना हमारी बार काउंसिल ऑफ UP ने तय किया है चरणबद्ध आंदोलन के लिए ये पहला चरण है जिसमें आज पूरे प्रदेश व्यापी में हड़ताल है और काम का बहिष्कार है। अगले चरण में भी ये बहिष्कार जारी रहे।
आ, आगे अगर बातें नहीं मानी जाती है तो क्या होगा?
आगे नहीं बा, बातें मानी जाएगी तो बार काउंसिल तय करेगा, जिस प्रकार से बार काउंसिल तय करेगा, जो कदम निर्धारित करेगा वही काम हम लोग करेंगे आगे।
जिस तरह से अधिवक्ताओं की हत्या हो रही है, आप लोग सिक्योरिटी की मांग करते हैं, तो क्या कानून कार्रवाई नहीं करता है अधिवक्ताओं के प्रति?
नहीं, कोई जो है कार्रवाई नहीं होती है और मौजूदा सरकार जो है अधिवक्ताओं के लिए कोई कार्य ही नहीं किया है। पूर्व के जो है सरकारों ने जो किया है और मौजूदा सरकार अभी तक अधिवक्ता के नाम पर कोई भी जो है सुविधा नहीं दी है।
कुल मिलाकर कहा जा सकता है कि जो वकीलों की नाराजगी है वो लगातार बढ़ती जा
क्या मांगे, मांगे क्या है इस
देखिए, मांगे हमारी कई मांगे हैं, लेकिन मुख्य मांग उसमें यह है।
रही है और यही वजह है कि हड़ताल पर आज UP के वकील हैं और इसका जो असर है कार्य बहिष्कार के तौर पर सभी कोर्ट में, कचहरियों में देखने को साफ-साफ मिल रहा है। विशाल, आपका शुक्रिया। नवीन, आपका भी बहुत-बहुत शुक्रिया जानकारी देने के लिए और तस्वीर दिखाने के लिए।